दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इंस्टेंट E-PAN CARD की। जी हाँ दोस्तों, एक इनकम टैक्स विभाग ने एक ऐसी स्कीम की शुरुआत की है या ऐसे पोर्टल की शुरुआत की है जहाँ पर आप जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल फ्री में अपना पैन कार्ड बना सकते हैं घर बैठे ऑनलाइन। यह काम अपने मोबाइल फ़ोन से भी कर सकते हैं या लैपटॉप से भी कर सकते हैं। तो उसी के बारे में बात करेंगे कि how to apply for instant e PAN card. जो फ्री में पैन कार्ड बन रहा है वो इंस्टेंट है, मतलब आपको तुरंत पैन कार्ड भी मिल जाएगा, इलेक्ट्रॉन उसकी ई कॉपी, मतलब कि ईमेल पर उसकी ई कॉपी डायरेक्ट भेज दी जाएगी, आप डाउनलोड करके उसके प्रिंट करा सकते हैं। मात्र पाँच मिनट में अपना पैन कार्ड भी पा सकते हैं, तो वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में, ना आप आपको कोई चार्ज देना है ना कुछ, घर बैठे। तो क्या चलो हम उसके लिए बात कर लेते हैं कैसे आपको आवेदन करना है और क्या क्या उसमें डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी या क्या नहीं, पूरी डिटेल बात करेंगे। और इसके हम प्रॉस एंड कॉन्स के बारे में भी बात करेंगे, मतलब कि इसकी क्या आपकी अहमियत रहेगी, क्या ये मान्य होगा या नहीं, उसके बारे में बात करेंगे। फिलहाल ये मान्य बिल्कुल होगा, मैं आपको अभी प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं। तो बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन छागड़े और आप देख रहे हैं दोस्तों अपना चैनल helpinhindi. अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ बेल आइकन प्रेस करें, जिससे मैंने आने वाले लेटेस्ट अपडेटेड वीडियो आप लगातार देख सकें। तो देखिए, ये सबसे पहले हमारा चैनल है, इसको आप सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपको फुल डिटेल जाननी है कि इंस्टेंट E-PAN CARD है क्या, तो आपको इस वेबसाइट पर आना होगा। और यहाँ पर जैसे आते हैं तो आपको यहाँ पर लिंक मिलता है, इसका लिंक, इस वेबसाइट का लिंक दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। आप जैसे इस वेबसाइट पर आएंगे तो आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको मिलेगा how to apply for instant PAN card online, click here. तो जैसे आप क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट इनकम टैक्स की वेबसाइट पर आ जाएंगे। देखिएगा, income tax India e filing dot G O V dot in home page पर आप आ चुके हैं। ये गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है, गवर्नमेंट ने दोस्तों ये पोर्टल स्टार्ट किया है। आप इसको पॉपअप खुलेगा, इसको कट कर दें। अब देखिए यहाँ left hand side quick links में एक आपको लिंक मिल लगा मिल रहा होगा, इंस्टेंट पैन थ्रू आधार। तो इंस्टेंट पैन थ्रू आधार, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पर चार स्टेप दिखाता है कि ये पैन कार्ड क्या है। इजी एंड पेपरलेस प्रोसेस, जब ये पैन कार्ड अप्लाई करेंगे तो इजी एंड पेपरलेस है, मतलब कोई भी डॉक्यूमेंट्स आपको नहीं देना। Get PAN within ten minute, मतलब कि पैन कार्ड आप मात्र दस मिनट में पा सकते हैं। Hold same values as physical PAN card, ये कह रहा है जो आप पैन कार्ड यहाँ से बनाएंगे और जो आप फिजिकल बनाते हैं बिल्कुल सेम वैल्यू है, कोई भी डिफरेंस नहीं, वही पैन कार्ड यहाँ भी आपको मिलेगा। All you need is Aadhaar card and linked mobile number. लेकिन आपको यहाँ एक कंडीशन, अगर आपको अपने पैन कार्ड बनाना है तो एक कंडीशन ये है कि आपके पास adhar card होना चाहिए और adhar card में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर बहुत ज़रूरी है, मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर्ड होना चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। अब देखिए, always remember PAN allotment based on Aadhaar is free of cost, PAN PDF will be generated and issued to applicant. कह रहा है ये जो पैन अलॉटमेंट बेस्ड आधार से जो बन रहा है पैन कार्ड, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है आधार के माध्यम से, और इसका ई कॉपी जो एप्लीकेंट होगा उसके मोबाइल फ़ोन पर भेज दी जाएगी। अब देखिएगा, यहाँ पर फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन भी है, अगर आप पढ़ना चाहें तो वो भी पढ़ सकते हैं। What is PAN, what is Aadhaar based instant PAN, ये भी आप पढ़ सकते हैं। And is this PAN valid, is it different from the PAN issued by other modes of application, ये क्वेश्चन एक बनता है आपका। सपोज दैट आप यूटीआई या एनएसडीएल या किसी अदर से बना रहे होंगे तो क्या आपके मन में ये सवाल होगा क्या जो मैं आज इंस्टेंट E-PAN बना रहा हूँ ये उससे डिफरेंस है? तो उसका ये सवाल दिया गया है, सवाल दिया था इज दिस पैन वैलिड, क्या ये पैन वैलिड है, is it different from the PAN issued via other modes of application. क्या कह रहा है ये उन सभी, अ, अदर जो मोड्स हैं उनसे डिफरेंट होगा। तो आंसर देखिए yes this PAN is valid, ये पैन बिल्कुल वैलिड है। It is not different from the PAN issued by income tax department via other mode of application. However this PAN is paperless, online and free of cost. कह रहा है ये बिल्कुल आपका वैलिड होगा, कोई भी डिफरेंस नहीं होगा। सबसे बड़ी बात, चाहे यूटीआई एनएसडीएल से बना रहे हो या आप इस मेथड से बना रहे हो, लेकिन ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दिया जाएगा। अब if uh, apply for instant PAN how will get the allotted PAN, कह रहा जैसे आप अप्लाई करेंगे तो कैसे आपको पैन कार्ड मिलेगा। देखिएगा you can download your PAN by submitting the Aadhaar number at a check status of PAN. You will also get the PAN in PDF format by your email if your email ID registered with Aadhaar card. कह रहा अगर आपके आधार कार्ड में ईमेल आईडी रजिस्टर्ड है तो डायरेक्टली आपका पीडीएफ वहां भेज दिया जाएगा, अन्यथा अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो आप देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आता है check status and download PAN. जैसे वहाँ अप्लाई करेंगे तो आपको एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, यहाँ पर डाल करके डाउनलोड भी कर सकते हैं। और भी आप देखिए बहुत से डिटेल पढ़ सकते हैं। Do you have to pay off for using the facility of Aadhaar based instant PAN, तो नो, यहाँ पर कोई बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ पर कुछ भी पे नहीं करना है। व्हाट इज E-PAN अगर आपको नहीं पता है, is a PAN a valid from a PAN, is E PAN a valid form of PAN, पूछ रहा है क्या E-PAN वैलिड फॉर्म है पैन कार्ड का, तो बिल्कुल। From where can I download the Q R code reader, ये सारी डिटेल आपको मिल जाते हैं पैन से रिलेटेड, तो ये पूरा डिटेल आप यहाँ पढ़ सकते हैं फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में। अब हम चलते हैं डायरेक्ट अप्लाई कैसे करना है। जैसे आप फिर से बैक आते हैं तो यहाँ देखिए गेट न्यू पैन पर आपको क्लिक करना होगा, और जैसे गेट न्यू पैन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए बताया गया है यहाँ पर पांच स्टेप्स हैं जिसमें आपको पैन कार्ड पांचों स्टेप में मिल जाएगा। सबसे पहला स्टेप है इंटर आधार नंबर, आपको आधार कार्ड नंबर यहाँ पे इंटर कर देना है दोस्तों। लेकिन ये पैन कार्ड कब बनेगा, जब आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर्ड होगा। तो आप जैसे यहाँ आधार नंबर डालेंगे, ये कैप्चा डालेंगे और आई कंफर्म करने के बाद जनरेट आधार ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। किस मोबाइल नंबर पर, जो आधार कार्ड में रजिस्टर्ड है। जैसे वो ओटीपी आएगा, देखिए सेकंड ऑप्शन है वैलिडेट ओटीपी, सेकंड ऑप्शन पर क्लिक करके जैसे आप यहाँ डालेंगे तो आपका वैलिडेट ओटीपी मतलब कि जो ओटीपी डालेंगे तो वैलिडेट करेगा कि हाँ आप सही। फिर इसके बाद वैलिडेट आधार डिटेल, अब आपको आप इसके आगे आधार डिटेल आपको वैलिडेट करनी होगी और यहाँ पर ज़्यादा आपको कुछ भरना नहीं है, कोई भी डिटेल ज़्यादा नहीं भरना, क्योंकि adhar card से सारा डेटा आपका फेच कर लेगा, निकाल लेगा और उसी के माध्यम से पूरा बन जाएगा। फिर वैलिडेट ईमेल आईडी, अगर आपके adhar card में ईमेल आईडी रजिस्टर्ड है तो आप इसे वैलिडेट कराएंगे और ये ऑप्शनल है, आप करा भी सकते हैं या नहीं भी करा सकते हैं। बस last option get PAN card, बस आपको पैन कार्ड मिल जाएगा। इसका पीडीएफ फॉर्मेट आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और आपको इसको अगर चाहे तो इसको प्लास्टिक कार्ड किसी भी दुकान में जाकर प्लास्टिक कार्ड में इसको प्रिंट कराकर घर में रख सकते हैं, जो आपकी परमानेंट पैन पैन कार्ड की तरह वर्क करेगा। तो एक बड़ा सर्विसेज है जो कि इनकम टैक्स विभाग ने स्टार्टअप की है। तो आप इसके पहले भी सर्विस स्टार्ट हुई थी, हालांकि बीच में बंद कर दी गई किसी कारणवश, तो ये फिर से स्टार्ट हुई है और आप इसके लिए फिर से अप्लाई कर सकते हैं। तो ये पूरा प्रोसीजर था कैसे आप अप्लाई करेंगे। फिलहाल अभी हमारे पास कोई कस्टमर नहीं है जिसका मैं आपको लाइव करके दिखा सकूं पैन कार्ड कैसे बनाना है। जैसे हमारे पास कोई कस्टमर आता है तो मैं आपको लाइव करके बताऊंगा कि पैन कार्ड आप कैसे लाइव अप्लाई कर सकते हैं इस वेबसाइट से। उसके लिए आप थोड़ा सा आपको वेट करना होगा और बहुत ही आसानी से आप पैन कार्ड यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस था। और भी आप फ्रिक्वेंटली आज क्वेश्चन में जाकर डिटेल पढ़ सकते हैं, या आप जैसे बैक आते हैं फिर से अगर होम पर आप आते हैं और instant E-PAN पे अप्लाई करेंगे, पॉपअप को कैंसिल करना होगा। और यहाँ पर देखिए गाइडलाइंस, गाइडलाइंस दिया है, डाउनलोड मोबाइल ऐप, गाइडलाइंस भी आपको यहाँ पर दी गई कि कैसे अप्लाई करना है। Generate scheme of instant PAN card, the salient point of this facility, how to apply for instant PAN and how to download PAN, PAN and validate of PAN. तो पूरा डिटेल यहाँ पर देखिए बताया गया, फॉर्मेट सब कुछ यहाँ दिया गया है। कोई भी अगर आपको डाउट रह जाता है इससे रिलेटेड, इस सर्विस से रिलेटेड, तो आप बहुत ही आसानी से इसे क्लियर कर सकते हैं। अगर देखें यहाँ पर हम बात साइलेंट फीचर्स क्या है इसकी, the applicant should have a valid Aadhaar which is not linked to any other PAN. Applicant के पास ऐसा आधार होना चाहिए जिस कभी भी पैन कार्ड से कोई लिंक ना हो। Second, the applicant should have his mobile number registered with Aadhaar card. मतलब एप्लीकेंट जो, जिसका आप अप्लाई करने जा रहे हैं उसका adhar card में मोबाइल नंबर अपडेट होना चाहिए, रजिस्टर्ड होना चाहिए। थर्ड ऑप्शन है this is a paperless process and applicants are not required to submit और अपलोड एनी डॉक्यूमेंट्स। एक बहुत बड़ा डाउट रहता है हम सभी के बीच में, अगर आप एक वीएलई हैं तो एक डाउट रहता है कि यूटीआई या एनएसडीएल से आप पैन कार्ड क्रिएट करते हैं तो वहाँ पर उनके फिजिकल डॉक्यूमेंट्स आपको भेजने पड़ते हैं। यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है, स्पष्ट किया गया है this is a paperless process, ये पेपरलेस प्रोसेस है and applicant are not required to submit और अपलोड एनी डॉक्यूमेंट्स। यहाँ पर कोई भी आपका डॉक्यूमेंट्स ना तो आपको सबमिट करना है ना ही अपलोड करना है, डायरेक्टली आपका पूरा डिटेल adhar card से फेच किया जाता है। The applicant should not have another PAN Possession of a more than one PAN will result in penalty under section. यहाँ पर बोला गया कि कोई भी एप्लीकेंट अगर है वो दो यहाँ से पैन कार्ड नहीं बना सकता। अगर आप ऐसा करते हैं तो वो एक फ्रॉड की कैटेगरी में आएगा और section two seventy two B one के अकॉर्डिंग वहाँ पर पेनल्टी का प्रावधान है, वो आपको पेनल्टी भी भरनी पड़ सकती है। तो आपको ध्यान देना केवल एक पैन कार्ड ही अलॉट करना है किसी भी कस्टमर का, ठीक है। How to apply for instant PAN फिलहाल वो मैंने बता दिया है पहले से। हाउ टू डाउनलोड की अगर बात करें तो वो भी आप देख सकते हैं। To download PAN please go to the e filing website of income tax department और click here to instant PAN through Aadhaar और click here to check status of PAN. तो डायरेक्टली आप यहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं और इसका पूरा डिटेल मैंने पहले भी बता रखा है। यहाँ पर आएंगे तो ना ये गेट स्टेटस है डिटेल पर जाएंगे तो आपको आधार नंबर कैप्चा डालकर सबमिट करना होगा, ओटीपी आएगा, वैलिडेट करना होगा और आपका आपका पैन कार्ड आपको डाउनलोड मिल जाता है। तो ये पूरा प्रोसेस था how to apply for instant e PAN card और उसके डिटेल, फुल डिटेल, उसके साइलेंट फीचर्स क्या थे, क्या वो डिफरेंट है, क्या कॉस्ट पड़ेगा, सारे क्वेश्चन के जवाब शायद मैंने दे दिए। अगर आपका तब भी कोई क्वेश्चन छूट जाता तो मैं कमेंट करके बताएं और मैं अगली वीडियो में आपको दूंगा कि लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा कि फ्री ऑफ कॉस्ट में आप पैन कार्ड कैसे बनाएंगे लाइव करके। फिलहाल मैंने बता दिया, आप आसानी से बना सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। ये वीडियो अगर आप फेसबुक पर वॉच कर रहे हैं तो वहाँ भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, जिससे वो पैन कार्ड अपना फ्री ऑफ कॉस्ट बनवा सकें। और अगर चैनल को आपने अभी तक helpinhindi चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.